हुआ हम पढ़ने वाले हैं आज हम पढ़ने वाले हैं क्लाश 10 का मैंस में पियर और प्लीने रिक्रिसिंट टू वेरेबल का सेकेंड वीडियो थी है इससे पहले जो फर्स्ट वीडियो था वो अप्लोड हो चुका था पहले ही आपने नहीं देखा हो तो उसे देख लिए जाके प्लेडिस में से उसमें लास्ट जो टॉपिक हम लोग कवर कर रहते हैं हम लोग ने बताया था दो लाइंस के बारे लिए कि दो लाइंस के निचर यह standard form है किसका linear equation in two variable का एक line का जो की दो variable है ठीक है two variable equation है ठीक है एक equation है अब pair में हैं तो दो equation होगी जैसा कि मैंने बताया था तो यहां के हम लगा देते क्या suffix में a1 b1 c1 ठीक है और दूसरी line ले देते हैं क्या a2x plus b2y plus c2 equal 0 अब देखिए तीन तरह के नेचर यह दिखा सकता है थोड़ा space कम हो जाएगा इसलिए थोड़ा छोटा लिखते हैं ओके देखें पहली line अब लोगे लिख लेते क्या a1 x plus b1 y plus c1 equal 0 and दूसरी line लिख लेते हैं a2 x plus b2 y plus c2 मान लेजे जनरल केस में यह दो लाइनस है ठीक है अब नीचर देखें इसका क्या क्या होगा हम लोग एक table बनाते हुं उसके format में हम लोग याद करें और इसमां यहां पर लेदे हैं यहां पर क्या थे कंडिशन लेते हैं कंडिशन और यहां पर हम लोग लेते हैं नेचर है ओस लाइन कि एंड़ सॉलूशन स्था लेते हैं इतनी बार थे रहे हैं कि दो लाइन के बारे में बताया था कि दो लाइन जहां पर दूसरे को नहीं है या टच नहीं होते हैं दोनों के सॉलूशन होते हैं क्योंकि इस तरह से अगर तच करें तो यह जो प्लस प्लस और एक प्लस पहला केस लेते हैं कि हमारे के पास दोनों लाइन हैं जिसमें कि आपकी कंडिशन क्या बन रहे हैं इस रेसीयो क्या होते हैं आको पाता है ना स्टीन का रेजियो इसका कंपेड़न इससे करेंगे और इसका कंपेड़न यससे करेंगगे तो याद अइन FT is equal एक्वं अपन बी-टू अब विट लहीं है यहां पर देखते हैं कि यह दोनों अध्ड न्यिक यह दोनों अनिक्वल जो फिलेंं Hang hari यह अहुद तो आप जो है लायसे इंटर्सेक्टिंग होगी तो किस तरह की तरह थे जिस तरह से य dislodal यहिए किसी तरह है तो इंटर्सेक्टिंग पर दो यहीं होगा है एक है किसी एक सेक्षिंग लाइन क्या होगें कि एक पॉइंट पर कट करेंगे किस तरीके से एक ऐसे क्या पॉइंट को यहां पर कर रही है या टछक्ष कर रहे हैं तो सोलुशन कितने होंगे अउनि और वन सोलुशन ठिक अब दूसरा आपकर देखते हैं, दूसरी क्या कंडिशन हो सकती है, दूसरी कंडिशन यह हो सकती है, कि A1 अपॉन A2, एक दाट, A1 अपॉन A2, ठीक है, B1 अपॉन B2, और इक्वल है C1 अपॉन C2, ठीक है, इस केस में क्या होगा, लाइन्स क्या करेंगे, कौन साइटिं लाइन्स होंगी, कौन साइटिं लाइन्स का मतलब क्या होगा, नेचर क्या होगा, लाइन्स का, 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 लाइन् थी है तो मतलब वह एक साइटिंग लाइन ती बरी लाइन आपिजाके भोए थी या पिर वार लैप कर रहे थी एक दूसरा को ठीक है इसकेस में इंफाइनाइटली मैंझे सारूटिशन किस अगर है मतलब बहुत सारे solution होंगे जिसकी कोई counting नहीं होंगे अब तीसरा case आता है आपके पास तीसरा case आ रहा है आपके पास तीसरा case क्या है कि अगर दोनों लाइन्स में पहला A1 upon A2 equal है B1 upon B2K बट ये ratio C1 upon C2 के लिए equal नहीं है ये तो equal है ये नहीं है इन दोनों में कि इस वाद एक equal और un equal का difference है तो इस case में क्या होगा lines are parallel और हमें पता है कि parallel lines कहीं cut नहीं करती है अगर parallel lines कहीं cut नहीं करेंगी तो ना touch करेंगे एक दूसरे को और touch नहीं करेंगे तो कोई solution बिज़ता ही नहीं है तो no common solution या फिर no solution आप लिख सकते हैं इसका कोई solution नहीं होगा फिक no common solution और no solution यह आपके तीम condition है basic इसी के basis पर आपको करना है आपके question तो देखे अब यह हमने बता देए आपको condition अब जो हम आपको बता देते हैं क्या क्या बता देते हैं यह वाला पार्ट हटा देते हैं ठीक है यह वाला पार्ट हटा देते हैं अब देखते हम दो दो लाइन लेके for example हमने लाइन लिक्या x-2y इक्वल जीरो ठीक है और दूसरी लाइन ली 3x प्लस 4y-20 इक्वल तो जीरो ठीक है दो लाइन लेजी हमने अब इसमें a1 और a2 क्या होगे यहां पर तो 1 है कुछ नहीं है यहां पर 3 है तो 1y3 उसके बाद भीवाइन यहां बीटू यहां पर minus two है minus two और यहां पर four है four तो two... minus two 4 को हटार देंगे, cut कर देंगे, तो क्या है.. यहां पर minus one by two आ यहां जाएगा जब cancel करेंगे तो तो.. चाहींATE ही equal है नहीं तो unequal cos तो यह lains क्या करेंगी.. intersect करेंगी, intersect करेंगी तो एक solution होगा, ठीक है, intersect करेंगी, तो दूसरी हमारी line हम लोग लेते हैं, क्या, 2x plus 3y minus 9 equal 0, एक line यह हो गई, और एक line हो गई, 4x plus 6y, y नहीं लिखा मैंने, x लिख दिया है, तो 6y minus 18 equal 0, इस case में क्या होगा, देखिए, आप क्या करेंगे, 2 upon 4 करेंगे, ठीक है, उसके बाद क्या निकालेंगे, b1 upon b2 निकालेंगे, 3 upon 6 निकालेंगे, फिर minus 9 upon minus 18 निकालेंगे, जिसकी value क्या हो जाएगी, 2, 2 जा, 3, 2 जा, और 9, 2 जा, तो answer क्या जाए जा मीचे, 1 by 2 equal 1 by 2 equal 1 by 2, और अब a1 upon a2, b1 upon b2, c1 upon c2, क्या आगया, 1 by 2, 1 by 2, 1 by 2, 3 निकाल आगया, तो इस केस में, lines क्या होंगी, lines होंगी, coinciding, मतलब, एक दूसरे को overlap पर देंगे, और same line के लिए बात कहीं गई है, यहां पर coinciding lines होंगी, इस जाएसे, infinitely many solutions, इन दो lines के लिए, बहुत सारे solution आ सकते हैं, वही एक single solution नहीं होगा, क्योंकि जो इसका solution होगा, वही इसका solution होगा, तो इस पे xy की infinite values रख सकते हैं, दो चीज़े ऐसे touch कर रहे हैं, तो कहां कहां touch कर रहे हैं, बहुत सारे points पर touch कर रहे हैं, तो यह बात याद रखिएगा, अब last वाली same चीज़ है, लगबग, अगर हम इसी line को, क्या करते हैं, यह बाला concerning lines वाला तो आपको समझ में आ गया, इसी line में हम क्या करते हैं, यहां में करनेते हैं, कुछ और, माल लीची यह बाला हमारा part अलग है, minus 7 कर दिया, ठीक है, अब क्या होगा, अब हमारा यह बाला part तो same रहेगा, पर यहां पर minus 7 है अगर, for example, यहां म 1 upon 2, equal 1 upon 2 तो आ जाएगा, इसके लिए, a upon a to b upon b to के लिए, तो यह equal लेंगा, इस case में no common solution हो जाएंगे, क्योंकि lines क्या हो जाएंगी, parallel हो जाएंगी, मतलब इस तरह से line बनेगी parallel, ठीक है, तो parallel lines बनेगी, ठीक है, तो I hope कि आपको यह समझ में आया होगा, यहां पर lines के हमने जो nature देखे देख, क्योंकि इस तरह के line होगी, और solution का क्या behavior होगा, किस तरह से solutions निकलेंगे, या कितने solution होगे, number of solution जो भी होगे, तो वो हमने देखा, ठीक है, अब solution निकालते कैसे हैं, यह हम आगे अगली वीडियो में सीखेंगे, I hope कि आपको nature पूरा समझ में आ गया हो, कि basic सा जो fundal लगता है, किसी lines को solve करने में, वो यही लगता है, ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो हमारे वीडियो को like करते रहिए, और share करते रहिए, हमारे चैनल को subscribe करते र झाल